दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज हम लोग देखने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक उत्तर प्रदेश की नदियां। अगर आप यूपी पीसीएस की तैयारी करते हैं या फिर यूपी के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है और इसको हम मैप के थ्रू देखेंगे सारी चीज़ों को एक एक करके। तो इस समय आप सबसे पहले देख रहे हैं कि ये मैप है और इसमें जो दो नदियां हैं मैंने बनाई हुई हैं, आप इनको देख पाएंगे। ये जो ब्लू कलर से बनी हुई नदी है ये है गंगा नदी, जो कि उत्तर प्रदेश के 28 जिलों से होकर बहती है। तो ये आपको याद रखना है। अगर हम यहीं से शुरू करें तो 28 जिलों से होकर बहती है गंगा नदी उत्तर प्रदेश ज़िले में, ये आपको याद रखना है। ये छोटे-छोटे फैक्ट्स याद रहने चाहिए ताकि आपकी एक समझ विकसित हो सके और एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनको हम कवर करेंगे। तो एक तो बहुत महत्वपूर्ण नदी है इसमें गंगा नदी, जो उत्तर प्रदेश के 28 जिलों में बहती है, यानी 75 जिलों में से 28 जिलों में गंगा नदी बहती है उत्तर प्रदेश में। और एक दूसरी देख रहे हैं आप, ये जो लाल कलर से बनी हुई है, और ये है यमुना नदी। तो ये यमुना नदी आप देख रहे हैं गंगा के दूसरी तरफ ये बह रही है और ये सब यहाँ से इटावा, औरैया, हमीरपुर, बांदा, प्रयागराज में आकर ये फाइनली मिल जाती है। प्रयागराज में विलय हो जाता है गंगा के साथ। और इस तरह <coughs> गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी यमुना नदी है, जो 19 जिलों में ये बहती है। तो यमुना नदी के बारे में आपको याद रखना है, ये 19 जिलों में बहती है उत्तर प्रदेश में। और गंगा नदी जो है वो 28 जिलों में बहती है। तो गंगा नदी अगर आप इसकी कुल लंबाई देखें तो 2525 किलोमीटर है गंगा नदी की लंबाई। हालांकि ये फैक्ट्स कभी पूछा नहीं जाएगा, लेकिन फिर भी आपको बता दिया है। वनडे एग्जाम्स में कभी-कभी पूछ लिया जाता है, तो इस पॉइंट को आप समझ लीजिए। अब हम पढ़ने वाले हैं चूंकि उत्तर प्रदेश की नदियां, तो इसमें एक चीज़ आपको याद रखनी है कि हम इसको जैसे मिट्टियों का अध्ययन हमने किया था उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश की मिट्टियां जब हम पढ़ रहे थे तो वहाँ पे हमने देखा था कि हमने तीन क्षेत्रों में बांटा था मिट्टियों को, कि पहला जो क्षेत्र था वो हमने तराई या भांबर का क्षेत्र देखा था, दूसरा जो मिट्टियां देखी थी वो मैदानी मिट्टियां देखी थी, और तीसरी जो मिट्टियां देखी थी वो पठारी क्षेत्र की मिट्टियां देखी थी। आपको याद होगा पहली वाली वीडियो आपने मिट्टियों वाली देखी है तो। तो उसी तरह हम नदियों का अध्ययन भी करेंगे। एक तरफ हिमालयन नदियां देखेंगे, यानी जो हिमालय से निकलने वाली नदियां हैं, जिसमें महत्वपूर्ण नदियां हैं आपका गंगा है, यमुना है, रामगंगा है, घाघरा है, राप्ती है, गंडक है और सरयू है।
क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, इसलिए मैं इनको बोल रहा हूं आपको स्टार्टिंग में ही, ताकि समझ आपको एक बन जाए कि कैसे क्वेश्चन आते हैं। कई बार पूछ लेगा, आपको दे देगा बेतवा दे देगा, गोमती, गंगा और यमुना दे देगा, इसमें से पूछेगा पठारी क्षेत्र से निकलने वाली नदियां कौन सी हैं, तो आपको पता होना चाहिए बेतवा जो है वो पठारी क्षेत्र से निकलने वाली नदी है, चंबल है, केन है, सिंध है, टॉन्स है और सोन है। तो ये है जो पठारी क्षेत्र से निकलती हैं। फिर मैदानी नदियों में महत्वपूर्ण दो हैं, जिसमें एक गोमती है और एक सई है। हालांकि जो इंपॉर्टेंट है उनको हम देखेंगे और आपको मैं बताता भी जाऊंगा कौन सी नदी कहां से निकल रही है। तो अब चलिए शुरू करते हैं। तो मैंने आपको बताया सबसे पहले गंगा नदी के बारे में, और गंगा नदी के बारे में फिर हमने देखा कि इसके सबसे बड़ी सहायक नदी आप ये देख रहे हैं, सहारनपुर में ये एंट्री कर रही है। तो हम गंगा को देख लेते हैं सबसे पहले। तो गंगोत्री यमुना, यम, गंगोत्री हिमनद से निकलती है गंगा नदी और बिजनौर में ये प्रवेश करती है उत्तर प्रदेश के राज्य में। सबसे महत्वपूर्ण जो यहाँ पे रहने वाला है वो यही रहेगा कि नदी कहाँ पे प्रवेश कर रही है। जो प्रवेश होता है क्वेश्चन वहीं से पूछा जाता है ज़्यादातर। उद्गम स्रोत से क्वेश्चन बहुत कम बनते हैं। वनडे एग्जाम्स में कभी कभार पूछ ले तो पूछ ले, पीसीएस में तो नहीं पूछा गया है बहुत, आप देख सकते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ज़्यादा बनता है सारे एग्जाम्स में कि कहाँ पे उसका प्रवेश हो रहा है। तो ये आप देख रहे हैं मैप पे बिजनौर, गंगा नदी गंगोत्री हिमनद से बहते हुए उत्तराखंड से निकलते हुए बिजनौर में प्रवेश करती है उत्तर प्रदेश में। और ये बहुत महत्वपूर्ण शहरों में बहते हुए बुलंदशहर, नरौरा वाला जो क्षेत्र है उधर से अलीगढ़ के तरफ से निकलते हुए ये प्रयागराज, बनारस, गाजीपुर होते हुए बलिया के बाहर से बाहर निकलती है। तो अंतिम जो जिला है वो है बलिया, ये याद रखना है। बलिया अंतिम जिला है उत्तर प्रदेश का, जो आ, हमने बताया 28वां जिला है। उसके बाद फिर बिहार में प्रवेश कर जाती है बलिया से निकल के गंगा नदी। तो गंगा नदी के बारे में अभी हमने बातें बताई, बिजनौर में प्रवेश किया, 28 जिलों में बही, प्रयागराज में इसका मिलन होगा सबसे बड़ी सहायक नदी यमुना के साथ। उसके बाद ये गाजीपुर होते हुए बनारस के साइड से बहते हुए ये बलिया से बाहर निकल जाती है, बिहार में चली जाती है, बिहार में से पश्चिम बंगाल होते हुए बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो ये रहा एक मोटा मोटा गंगा नदी के बारे में। अभी गंगा नदी की सहायक नदियां देखेंगे, लेकिन उससे पहले आपको जान लेना जरूरी है यमुना नदी। यमुना नदी कहाँ पे प्रवेश करती है? तो यमुना नदी यमुनोत्री हिमनद यानी उत्तराखंड से आते हुए और उत्तर प्रदेश में सहारनपुर में ये प्रवेश करती है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूं सहारनपुर, उत्तर प्रदेश का जिला है सहारनपुर, ये आप देख रहे हैं। मैंने मैपिंग बताई थी वहां को, तो आपको ये आसानी से पता होगा क्योंकि सेम मैप पे ही मैं आपको रिवर भी पढ़ा रहा हूँ।
सेम मैप पे ही मैंने आपको मिट्टियां भी पढ़ाई थी, तो मैप आपको याद हो ही गया होगा। यमुना नदी सहारनपुर में प्रवेश करती है और ये बहते हुए आगरा, इटावा, औरैया वाले क्षेत्र में बहते हुए और हमीरपुर बांदा से निकलती है। महत्वपूर्ण शहर पड़ते हैं इस पे, ये आपको पता होना चाहिए क्योंकि इनमें यहाँ बहुत सारी सहायक नदियाँ मिलेंगी। और क्वेश्चन पूछता भी है उत्तर प्रदेश में कि मान लीजिए कह देगा आपको कि लखनऊ किस नदी के किनारे है, गोरखपुर किस नदी के किनारे है, तो वो हम देखेंगे अभी। जैसे जैसे नदी पढ़ते जाएंगे वैसे वैसे शहर भी देखेंगे। तो इसमें हम देख रहे हैं इटावा, औरैया, हमीरपुर, बांदा और प्रयागराज में जाके ये गंगा नदी में मिल जाती है, संगम हो जाता है यहाँ पे। तो अब हम देखते हैं, आपको एक शहर दिख रहा है और हमने बताया 19 जिलों में बहती है, उसमें एक शहर आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है इटावा, ठीक है। तो इटावा लिखा हुआ है, इटावा से आपको एक चीज समझ में आ रही होगी कि इटावा यानी कि महत्वपूर्ण है यहाँ पे। तो ये महत्वपूर्ण इसलिए है कि जो इटावा में एक नदी है चंबल नदी, कौन सी है? चंबल नदी है। और चंबल नदी के बारे में मैंने क्या बताया था, तो पठारी क्षेत्र से निकलती है ये चंबल नदी। आप समझिए पठारी क्षेत्र से निकलते हुए और ये कहाँ पे, इटावा में आके यमुना नदी में मिल जाती है। यानी चंबल नदी यमुना नदी की सहायक नदी है और ये कहाँ, इटावा पे मिलती है। ये याद रखना बहुत जरूरी है, क्वेश्चन सीधे पूछ लिया जाता है कि कहाँ मिलती है, तो इटावा में इसका मिलन होता है यमुना नदी में चंबल का, ठीक है। तो ये चंबल आपको याद रखना है। पहली हमने सहायक नदी बताई आपको चंबल, जो यमुना की सहायक नदी है और एक इटावा में जाके मिल जाती है, ठीक है। इसके बाद एक महत्वपूर्ण है दूसरी नदी जिसका नाम है सिंध नदी, ठीक है। और ये जालौन से होते हुए यहाँ पे सिंध नदी जालौन से होते हुए और औरैया में जाके ये मिलती है, तो ये भी आपको याद रखना है सिंध नदी, ठीक है। ये कौन सी नदी हुई दूसरी? सिंध नदी हुई। और सिंध नदी कहाँ पे मिल रही है? तो औरैया में मिल रही है, जालौन से होते हुए औरैया में मिल जाती है। और ये भी कैसी है? तो सिंध का भी मैंने बताया पठारी क्षेत्र से निकलने वाली, यानी विंध्य क्षेत्र के पठार से निकलती है और ये जालौन में होते हुए औरैया में जाके ये भी यमुना नदी में अपना पानी छोड़ देती है। तो सहायक नदियां क्या होती हैं? वह नदियां जो अपना समस्त जल अपनी बड़ी नदी को न्यौछावर कर देती हैं, दे देती हैं, समर्पित कर देती हैं, वो नदियां सहायक नदियां कहलाती हैं, जो अपना पूरा जल किसी दूसरी नदी को दे देती हैं। तो यहाँ पे दो सहायक नदियां हमने देखी गंगा यमुना की, चंबल और सिंध, ठीक है। ये महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना। तीसरी नदी जो है वो भी है महत्वपूर्ण, ये है बेतवा नदी। कौन सी है? बेतवा नदी। और ये कहाँ से निकलती है? तो ये भी बुंदेलखंड के पठारी क्षेत्र से निकलती है। और बेतवा नदी को आपको याद रखना है क्योंकि इस पे एक बहुत महत्वपूर्ण बांध भी बना हुआ है, माता टीला बांध। क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि माता टीला बांध किस नदी पे बना हुआ है, तो बेतवा नदी पर बना हुआ है माता टीला बांध। और ये हमीरपुर में आके गंगा नदी में यमुना नदी में, माफ कीजिएगा, मिल जाती है बेतवा। तो हमने कौन सी देखी? चंबल, सिंध और बेतवा। तीसरी नदी हमने देखी बेतवा, जो यमुना की सहायक नदी है और इस पे माता टीला बांध है। अगर आप चाहें तो मैं लिख भी देता हूं, यहाँ पे मैं लिख देता हूं माता टीला बांध, ठीक है, माता टीला बांध ये महत्वपूर्ण है। माता टीला बांध से क्वेश्चन पूछा गया है प्रीवियस ईयर्स में, इसलिए आपको याद होना चाहिए। और हमीरपुर में जाके ये मिल जाती है, माता टीला बांध के लिए आपको याद रखना है। एक और जो महत्वपूर्ण नदी है वो है आपकी केन, ठीक है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं केन मिल जाती है आपके बांदा में जाके, तो केन ये आपको याद रखना है, ये चौथी महत्वपूर्ण नदी है यमुना की सहायक नदी केन। और केन भी कहाँ से निकल रही है? तो मैंने बताया पठारी क्षेत्र से। जब आप ऐसे याद कर लेंगे ना नदियों के बारे में कौन सी किस क्षेत्र से निकलती है, तो बहुत सारी समस्याएं तो ऐसे ही खत्म हो जाती हैं, क्योंकि पठारी क्षेत्र, विंध्य का पठारी क्षेत्र कौन सा होगा? ये मध्य प्रदेश होगा। तो जो भी पठारी क्षेत्र से निकलने वाली नदियां होंगी और तो वो किधर होंगी? इधर होंगी, क्योंकि ऊपर तो हिमालयन क्षेत्र है, मैदानी क्षेत्र यहाँ होगा। तो इस तरह आप इन चीज़ों को बड़ा आसानी से समझ सकते हैं कि पठारी क्षेत्र से निकलने वाली नदियां आपको पता है तो आपको ये जरूर पता होगा कि वो किधर से आएंगी, ठीक है। तो ऐसे करके आप लॉजिक लगा के थोड़ा सा समझेंगे ना तो आपकी चीज़ें बहुत आसान हो जाएंगी। तो केन कहाँ? मालवा के पठार से होते हुए बुंदेलखंड के पठार से ये बांदा में आके यमुना नदी में मिल जाती है। फिर उसके बाद यमुना नदी बहते हुए प्रयागराज में जाके गंगा नदी में मिल जाती है। यानी चंबल, सिंध, बेतवा, केन यमुना की सहायक नदी और यमुना गंगा की सहायक नदी है। इस तरह ये यहाँ पे एक चीज आपको क्लियर हो गई। इसके बाद एक बहुत महत्वपूर्ण नदी है जिससे क्वेश्चन बार-बार पूछा जाता है, और पूछा इसलिए जाता है क्योंकि इसमें गड़बड़ होने की संभावना ज्यादा रहती है, और ये है टोंस नदी। कौन सी है? टोंस नदी है, ये याद रखना है। और टोंस नदी से क्वेश्चन क्यों गड़बड़ होने की संभावना रहती है दोस्तों? क्योंकि टोंस नदी सही इलाहाबाद के थोड़े आगे, प्रयागराज के थोड़े आगे सिरसा में ये गंगा नदी में मिलती है। और ये निकलती कहाँ से? विंध्य के, विंध्याचल श्रेणी से निकलती है, यानी विंध्याचल के पठारी क्षेत्र से निकलती है, विंध्य के पठारी क्षेत्र से, ये आपको याद रखना है। विंध्य पठारी क्षेत्र मैं लिख देता हूं, यहां से ये निकलती है और ये सिरसा में जाके गंगा नदी में मिलती है, ये ध्यान रखना है, यमुना में नहीं, क्योंकि यमुना का प्रयागराज में विलय हो गया है, उसके बाद ये गंगा के नाम से जानी जाती है, और सिरसा में जाके टोंस जो है वो गंगा नदी में मिल जाती है, इसलिए ये आपको याद रखना है, ये बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है, ये चीज आपको याद रखनी है। और टोन से इसीलिए क्वेश्चन बनता है क्योंकि कई बार कंफ्यूजन होने की संभावना रहती है, क्वेश्चन गड़बड़ होने की संभावना रहती है। टोन्स को लोग यमुना की सहायक नदी समझ लेते हैं, आपको ऐसा नहीं करना है, टोन्स गंगा की सहायक नदी है, ठीक है। इसके बाद एक और महत्वपूर्ण नदी है जो सोन है, और सोन को आपको याद रखना है। तो सोन नदी निकलती है सोनभद्र से, और ये उत्तर प्रदेश में नहीं गंगा में मिलती, ये बिहार में जाके, छपरा में जाके सोनभद्र से निकलती है और बिहार में छपरा में जाके ये गंगा नदी में मिल जाती है। लेकिन इसका उद्गम स्रोत कहाँ है? सोनभद्र है, ठीक है। तो उद्गम स्रोत इसका सोन का सोनभद्र है और ये छपरा में जाके, बिहार में छपरा में जाके ये गंगा नदी में मिलती है। सोन नदी के बारे में आपको याद रखना है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है एक चीज सोन के बारे में। तो सोन कहाँ पे जाके? बिहार में जाके छपरा राज्य में, डिस्ट्रिक्ट में जाके गंगा नदी में ये मिल जाती है बिहार राज्य में, ठीक है। ये आपको पता। तो ये नीचे की वो महत्वपूर्ण नदियां हैं जो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। एक चीज यहाँ पे क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, सोन भद्र में जलाशय है, उस जलाशय का नाम आप मेरे को कमेंट करके बताइए कौन सा है। क्वेश्चन उससे बनते हैं। गोविंद बल्लभ पंत सागर है क्या, क्या नाम है उसका, झील का क्या नाम है बताइएगा मेरे को, जो सोनभद्र में है, बहुत महत्वपूर्ण है, क्वेश्चन पूछा जाता है, वो आपको मुझे बताना है, ठीक है। तो यमुना की हमने नदियां देख ली, सहायक नदियां। अब हम गंगा की सहायक नदियां देखेंगे जो कि बहुत महत्वपूर्ण है और गंगा की सहायक नदियों से क्वेश्चन बनता है, इसलिए ये आपको याद रखना है। सबसे पहली जो गंगा की सहायक नदी है दोस्तों वो है रामगंगा। कौन सी है? रामगंगा। और रामगंगा बिजनौर जिले में प्रवेश करती है, ठीक है। कौन से जिले में? बिजनौर जिले में प्रवेश करती है रामगंगा। और ये कहां से निकलती है? तो कुमाऊं से निकलती है। कहां से? कुमाऊं उत्तराखंड से। ये इसका उद्गम स्रोत है, कुमाऊं उत्तराखंड। उद्गम स्रोत से क्वेश्चन पूछा नहीं जाता है, लेकिन मैं बता दे रहा हूं, ज्यादा जोर आप इस पे दीजिएगा मत, ये जरूर दीजिएगा कि कहां मिलती है। तो जो आपकी ये रामगंगा है, कौन सी है? रामगंगा है ये, जो बहुत महत्वपूर्ण नदी है, गंगा नदी की सहायक नदी है रामगंगा। और ये कहाँ पे आके गंगा नदी में मिलती है? तो कन्नौज में मिलती है। कहाँ मिलती है? कन्नौज में मिलती है। कहीं कहीं आपको बुक में हरदोई भी लिखा दिख सकता है। क्या दिख सकता है? हरदोई भी लिखा दिख सकता है। बिल्कुल भी परेशान मत होइएगा, कन्नौज हरदोई जो दिखे टिक मार देना, दोनों के कई किताबों में अलग अलग ये दिख जाता है। इस पे दो शहर हैं दोस्तों, रा, इस पे रामगंगा नदी पे दो महत्वपूर्ण शहर हैं। मैंने बोला कि क्वेश्चन बन जाता है शहरों से, तो एक तो बरेली है इस पे महत्वपूर्ण शहर, और एक मुरादाबाद है। कौन सा है? एक बरेली और एक मुरादाबाद। इनसे क्वेश्चन पूछे गए हैं दोनों शहर से, तो आपको याद रखना है रामगंगा नदी पे दो महत्वपूर्ण शहर हैं, एक बरेली है और एक मुरादाबाद है। बरेली सुरमा के लिए फेम, फेमस है, और आपने एक गाना भी सुना होगा, झुमका गिरा रे बरेली के बाजार में, उसी बरेली की बात हो रही है यहाँ पे। और मुरादाबाद भी इसी नदी पे पड़ता है। क्वेश्चन पूछा जाता है, सूरमा यहाँ का फेमस है, कभी पूछ लिया जाए बरेली का क्या फेमस है तो सूरमा। कन्नौज और हरदोई में आके ये गंगा नदी में मिल जाती है, गंगा की सहायक नदी है। इतना आपको याद रखना रामगंगा के बारे में।
फिर एक बहुत महत्वपूर्ण नदी है जिसको आपको पता होना चाहिए और वो है, ये आपको पता है यहाँ पे पीलीभीत है ये वाला पोर्शन, और पीलीभीत में एक फुलहर झील है। कौन सी झील है? फुलहर झील पीलीभीत, ठीक है। पीलीभीत में आ, एक फुलहर झील है और सो फुलहर, फुलहर झील से एक नदी निकलती है जिसका नाम है गोमती, और ये बहते हुए गाजीपुर में जाके, कहाँ पे? गाजीपुर में जाके गंगा नदी में मिल जाती है। ये आपको याद रखना है, महत्वपूर्ण है गाजीपुर में, ठीक है। कौन सी नदी है ये? तो ये गोमती इसका नाम है। क्या नाम है? गोमती नाम है फुलहर झील। और इस पे दो महत्वपूर्ण शहर हैं गोमती झील, गोमती नदी पे, माफ कीजिएगा, फुलहर झील से कौन सी निकलती है? गोमती नदी। फुलहर झील कहाँ है? तो ये आपको याद रखना है, पीलीभीत है। इसमें अगर कंफ्यूजन हो रहा हो तो लिख देता हूं मैं, पीलीभीत, ठीक है। पीलीभीत से आपका निकलती है गोमती, और इस पे दो महत्वपूर्ण शहर बताए मैंने। एक तो आपका है लखनऊ, कौन सा है? लखनऊ, जिसको नवाबों का शहर कहते हैं, और एक दूसरा महत्वपूर्ण शहर है इस पे जौनपुर, जिसको पूर्व का सिराज कहते हैं। कौन सा कहते हैं? पूर्व का सिराज कहते हैं जौनपुर को। ये दो महत्वपूर्ण शहर हैं इस पे, लखनऊ जौनपुर। किस पे है? गोमती नदी पे है, ये आपको याद रखना है। फुलहर झील पीलीभीत से निकलती है गोमती नदी, और गाजीपुर में जाके ये गंगा में मिल जाती है। तो इसकी बारे में आपको याद रखना है गोमती नदी के बारे में, ठीक है। फिर एक महत्वपूर्ण नदी है कुशीनगर से निकलती है, जिसका नाम है कुशीनगर से निकलती है और इसका नाम है घाघरा नदी, और ये छपरा में जाके ये गंगा नदी में मिल जाती है, यानी बिहार में ये गंगा नदी में मिलती है, कुशीनगर से निकलती है, इसका नाम है छपरा, कुशीनगर से प्रवेश करती है, छपरा नदी इसका नाम है, ठीक है। छपरा नदी नाम है, कुशीनगर में ये प्रवेश कर रही है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। ओहो, माफ कीजिएगा, इसके लिए माफी चाहूंगा, जल्दबाजी में थोड़ा गड़बड़ कर बैठा। नाम है घाघरा नदी। घाघरा नदी कुशीनगर में ये प्रवेश करती है उत्तर प्रदेश में, और छपरा बिहार में जाके ये गंगा नदी में मिल जाती है। इसका जो विलय है वो उत्तर प्रदेश में नहीं है, बिहार में है, ये आपको याद रखना है। किसके बारे में? घाघरा नदी के बारे में, ठीक है दोस्तों। कहाँ पे प्रवेश कर रही है तो मैंने आपको बता दिया, कुशीनगर उत्तर प्रदेश में ये प्रवेश करती है। बहुत महत्वपूर्ण नदी है, क्वेश्चन इससे पूछा जाता है घाघरा नदी से, इसलिए ये आपको याद होना बहुत जरूरी है, ठीक है। इसके साथ दो और महत्वपूर्ण नदियां हैं, तो ये आपको याद रखना है। एक तो बहरामपुर से निकलती है गली, बलरामपुर से एक नदी बलरामपुर से प्रवेश करती है और ये घाघरा में मिल जाती है। कहां से? बलरामपुर से, बहरामपुर, माफ कीजिएगा, बहरामपुर से ये निकलती है और ये गंगा नदी में मिल जाती है। और एक दूसरी नदी है जिसका नाम राप्ती है, ठीक है, और ये देवरिया में प्रवेश करती है, ठीक है। ये यहां बहरामपुर होगा और ये देवरिया होगा। इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए ये आपको याद रखना है। पहली मैंने कौन सी बताई आपको, दो नदियां बताई हैं, याद रखना, शारदा और राप्ती। तो शारदा नदी और राप्ती नदी, इनके बारे में आपको क्या याद रखना दोस्तों, तो जो शारदा नदी है आपकी, ये बहरामपुर में घाघरा नदी में मिलती है, और राप्ती नदी जो है वो देवरिया में आपका घाघरा नदी में मिल जाती है। ये दो सहायक नदियां हैं आपकी, किसकी, घाघरा नदी की। और घाघरा नदी किसमें, बलरामपुर बिहार में जाके गंगा नदी में मिल जाती है। ये महत्वपूर्ण नदियां हैं। यहाँ पे आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हुआ होगा, मैं इसको एक बार फिर से रिवाइज करा देता हूँ क्योंकि मैंने थोड़ा सा यहाँ पे गड़बड़ कर दी थी। तो ये जो घाघरा नदी है ये कुशीनगर उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है और छपरा बिहार में जाके गंगा नदी में मिलती है। उससे पहले इसमें दो नदियां प्रवेश करती हैं, एक राप्ती है जो देवरिया में आके घाघरा में मिल जाती है, दूसरी शारदा है जो बहरामपुर में आके घाघरा नदी में मिल जाती है। फिर इन दोनों का जल लेके ये छपरा में जाके गंगा नदी में मिल जाती है घाघरा नदी के नाम से। इस तरह घाघरा नदी की सहायक नदियां राप्ती और शारदा हैं। गंगा की सहायक नदियां कौन कौन सी हैं? रामगंगा है जो कुमाऊं में प्रवेश निकलती है और प्रवेश कहाँ पे करती है, तो बिजनौर में प्रवेश करती है। इसको मैं लिख देता हूँ, ये मैं लिखा नहीं है, तो बिजनौर में प्रवेश करती है ये भी, और बिजनौर में प्रवेश करती है गंगा भी, ठीक है। उसके बाद फुलहर झील पीलीभीत से निकलती है गोमती, लखनऊ जौनपुर इस पे दो शहर पड़ते हैं, और गाजीपुर में ये गंगा में प्रवेश मिल जाती है। ऐसे ही रामगंगा कहाँ पे, कन्नौज हरदोई में, और इसमें बरेली और मुरादाबाद दो शहर थे। फिर हमने देखा घाघरा नदी, इसकी शारदा और राप्ती सहायक नदियां हैं, और ये छपरा बिहार में जाके ये गंगा नदी में मिल जाती है। इसके बाद एक और बहुत महत्वपूर्ण नदी है गंडक, ठीक है, गंडक को भी आपको याद रखना है, और ये बलराम महाराजगंज में ये प्रवेश करती है उत्तर प्रदेश में, और कुछ समय थोड़ी सी सीमा बनाती है उत्तर प्रदेश और बिहार के साथ, और उसके बाद बिहार में जाके ये गंगा नदी में मिल जाती है। इसका नाम आपको याद रखना है, इस नदी का नाम है गंडक, और ये कहाँ, महाराजगंज में, कहाँ पे, महाराजगंज, महाराजगंज में ये प्रवेश करती है उत्तर प्रदेश में, और ये उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा भी बनाती है, और फिर ये बिहार में जाके गंगा नदी में मिल जाती है। तो इस तरह आपको ये नदियां हैं जो महत्वपूर्ण हैं और जो आपको याद रखना है। ये कहाँ प्रवेश करती हैं ये आपको पता होना बहुत ज़रूरी है, और ये कहाँ मिलती हैं ये पता होना बहुत ज़रूरी है। इतना कर लेंगे तो आपका काम चल जाएगा। अगर इसमें आपको कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट करिएगा, मैं कमेंट में भी आपका सॉल्यूशन दूंगा, नहीं तो एक बार फिर से अगर कोई ज़रूरत लगेगी तो और वीडियो बना देंगे। तब तक के लिए थैंक यू, बने रहिए हमारे साथ, क्योंकि हम पढ़ाते हैं निःशुल्क, और आप बने रहिए, दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कीजिए, पसंद आया हो तो लाइक करना मत भूलिए। थैंक यू सो मच, जय हिंद।